आज हम पंजाब नेशनल बैंक का कंप्लीट एनालिसिस करेंगे। ये ये शेयर लगभग तीन सौ रुपये से गिर कर देखो काफ़ी नीचे गिरा था, अभी पचास रुपये के ऊपर आता जा रहा है। तो इसमें अभी क्या करना चाहिए दोस्तों, ये ऊपर जाएगा, पूरा डिटेल एनालिसिस करके आपको पता चल जाएगा। डिटेल वीडियो को देखिएगा। चलो शुरू करते हैं दोस्तों। अब दोस्तों ये जो पंजाब नेशनल बैंक है, ये देखो भारत का एक स्वदेशी बैंक है, पहला स्वदेशी बैंक है और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है बैंक है और इसका हेड ऑफिस देखो न्यू दिल्ली में है और ये तीसरे नंबर पर आ, आता है दोस्तों। यहाँ पर आप देखेंगे तो चलो शुरू करते हैं आगे नीचे। अब जिसका रे, रेशियो वगैरह देखेंगे तो कितनी बड़ी कंपनी है, देखो इसमें आपको पता चलता है दोस्तों। इसका मार्केट कैप देखो फिफ्टी सेवन थाउजेंड के लगभग है, फिफ्टी रुप फिफ्टी टू रुपये पर चल रहा है। फिफ्टी टू वीक हाई देखो सिक्सटी टू था, ट्वेंटी एट के लो तक इसने बनाया था और स्टॉक पी सेवनटीन के आसपास है। एटी एट रुपये का बुक वैल्यू देखो, इस एटी एट के बुक वैल्यू के सामने देखो तो कितना कम रेट पर ये नज़र आ रहा है अभी भी। अभी भी इसमें देखो बुक वैल्यू के आसपास भी चला जाता है, लगभग डबल पे आसपास आ सकता है दोस्तों। आर ओ सी और ये कम है दोस्तों। जैसे कि बैंकिंग का तो देखो हमने ऐसे नहीं बोल सकते कि पंद्रह के ऊपर ही होना चाहिए। देखो बैंकिंग का थोड़ा कम ही होता है, तो इसमें इसमें आप समझ के ले सकते हो। और ये बहुत ही मुसीबत में था बीच में बैंक टू थाउजेंड एटीन में दोस्तों, आपको जैसे नीरव मोदी का जैसे केस हुआ था इसमें, यानी कि इसमें आ, ये पूरा बैंक पूरा का पूरा जो एकदम एन पी ए से प्रॉब्लम्स आ गए थे, बहुत सारे लॉस हुए थे। देखो इसमें जैसे मैं हम रीड रीड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अब देखो यहाँ पर इसका पी जी रेशो एक से कम है तो कि अच्छा खासा दिखाई दे रहा है और प्लेज कुछ भी नहीं है, गिरवी कुछ रखा नहीं गया शेयर को। और promoter holding government of India का सेवेंटी थ्री परसेंट देखो यहाँ पर होल्डिंग दिखाई दे रहा है। तो मतलब हर एक लेवल पे ठीक ठाक है। और डेट टू इक्विटी नहीं देखेंगे क्योंकि ये तो बैंक है, बैंक का हम नहीं देखेंगे क्योंकि लोन लेकर ही ये इनका काम चलता रहता है। तो हर एक लेवल पे ये ठीक ठाक है। डिविडेंड भी देखो one point two four percent दे रही है। और आगे पूरा देखेंगे इसका, इसके चार्ट वगैरह में देखेंगे तो आपको पता चलेगा दोस्तों। चार्ट देखेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे तो चार्ट में देखो ये लगभग लगभग दो सौ पैंसठ के आसपास ये गया हुआ था। देखो यहाँ पर दिखाई देगा आपको, लगभग ये दो सौ पैंसठ का लेवल पे यहाँ पर गया हुआ था और यहाँ पर अभी पचास रुपये के आसपास ये चल रहा है। और यहाँ पर देखेंगे तो इसके नीचे अब ये लेवल पर देखो पचास के आसपास ये नज़र आ रहा है, लगभग पचास के आसपास ये है ये अभी। और ये अब यहाँ पर से देखो दोस्तों, ये अब जो बुक वैल्यू पर है इसका एटी एट या हंड्रेड रुपीज़ पर तो जाने का आराम से दम रखता है। देखो यहाँ पर एक लेवल है हंड्रेड रुपीज़, इसको डबल करके भी बेचा बेचा जा सकता है, या तो इसको प्रॉफिट को आप देखते रहो, जैसे जैसे प्रॉफिट बढ़ता रहेगा तो सेम वो अपना जो पुराना हाई था उसका लाइफ टाइम हाई 265 पर भी जा सकता है, लेकिन उसको पूरा का पूरा सेम टू सेम उसका प्रॉफिट बढ़ते होना होना चाहिए। जिस तरह से अभी बढ़ रहा है, हम प्रॉफिट एंड लॉस पर एक बार नज़र मार लेते हैं इस समय क्या पोजीशन चल रहा है। अब देखो यहाँ पर क्वार्टरली प्रॉफिट पे नज़र मारते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे तो मार्च ट्वेंटी थ्री में देखो twenty four thousand three zero five crore का प्रॉफिट ये सेल्स आया था। उसमें पहले देखो नाइनटीन थाउजेंड नाइन्टी का सेल्स था, तो अच्छा खासा देखो पाँच हज़ार करोड़ के आसपास ये जंप लिया हुआ है। उसके बाद में आप देखोगे तो यहाँ पर आ, एक मिनट नीचे की तरफ नेट प्रॉफिट में आ जाते हैं, पूरा को सीधा डायरेक्टली देख लेते हैं। अब दे यहाँ पर देखो प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखो टू सिक्स थ्री ज़ीरो करोड़ है और पिछले यहाँ पर जाके देखें ना फोर सेवेंटी करोड़ था और नेट प्रॉफिट देखो थ्री फोर्टी एट करोड़ था। अब देखो eight one eight seven six crore हो गया, तो अच्छा खासा देखो जंप लिया है। पहले अर्निंग पर शेयर थर्टी वन पैसा था, देखो वन रुपी सिक्सटी नाइन पैसा हो गया। तो हर एक लेवल पे ये ज़बरदस्त इसमें रिजल्ट दिया हुआ है मार्च महीने का। और पूरा का पूरा प्रॉफिट एंड लॉस में एक बार जाके देख लेते हैं, पूरे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखेंगे तो थोड़ा और आइडिया आ जाएगा दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो पहले two thousand March two thousand twelve में देखो थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ था, forty three thousand crore, forty four thousand crore, बढ़ते बढ़ते हर साल देखो बढ़ते बढ़ते forty four, eighty one, seventy six, eighty six crore का देखो हाईएस्ट एवर सेल्स इसका आ गया है। और वैसे ही प्रॉफिट भी देखेंगे तो सॉरी प्रॉफिट भी अगर देखेंगे तो नीचे की तरफ नेट प्रॉफिट अभी देखेंगे कि डायरेक्टली हम लोग तो फाइव थाउजेंड फाइव थाउजेंड यहाँ थोड़ा कम हुआ है। फिर यहाँ पर देखो टू थाउजेंड एटीन में ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ का लॉस था, फिर टू थाउजेंड नाइनटीन में नाइन थाउजेंड करोड़ का लॉस, मतलब दो साल से देखो जो बहुत गिरावट हुई थी शेयर के अंदर, लेकिन उसके बाद इसमें अच्छा खासा देखो ये ग्रोथ आया हुआ है। बाद में twenty, twenty one, twenty two, twenty three देखो हर साल प्रॉफिट हुआ है। अब देखो अच्छा खासा ये प्रॉफिट की तरफ चला गया है, तो ये लॉस मेकिंग की तरफ प्रॉफिट मेकिंग की तरफ चला गया है, तो उसमें दिक्कतें जो है निकल गई है। तो जो पुराना हाई भी जा सकता है, इसमें आराम से डबल तो जाने का दम रखता है दोस्तों ये शेयर। अब आगे चल के पूरा आ, इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न वगैरह पे भी देख लेते हैं तो कि थोड़ा आपको कॉन्फिडेंस आ जाए दोस्तों। यहाँ पर इन्वेस्टर्स में जाके देखते हैं तो यहाँ पर देखो इसमें आपको क्लियर कट नज़र आएगा। देखो यहाँ पर आप देखोगे तो ये प्रमोटर्स यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का seven three seventy three point one five percent है। और यहाँ पर एफ आई आई का देखो पहले कितना ninety nine point nine nine था, बढ़ा के देखो वन पॉइंट, फिर देखो और one point two two, one point one, one point seven one कर दिया है इन लोगों ने। डी आई आई ने भी अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, देखो इलेवन पॉइंट फोर नाइन था, twelve percent, twelve point nine eight, हर बार देखो thirteen point five three percent. फिर यहाँ पर आप देखो यहाँ पर पब्लिक की हिस्सेदारी कम हुई है, चौदह से देखो ग्यारह पॉइंट सेवन है, तो मतलब देखो स्ट्रॉन्ग पॉइंट नज़र आ रहा है। प्रमोटर्स का हिस्सेदारी है ही, F I I D I I बढ़ाते जा रहे हैं, तो मतलब उनको पता है कि ये शेयर सस्ता है और ये डबल जाने का पूरा हंड्रेड परसेंट दम रखता है दोस्तों। तो इसमें देखो हर एक लेवल पे मैंने आपको बताया है, तो ये पूरा का पूरा डबल जाने का दम है। फिफ्टी वन रुपीज़ के रेट पर तो मैंने भी खुद इसमें बाइंग की है।
कुछ क्वांटिटी, और ये डबल होने पर मैं इसको बेच भी दूंगा, क्योंकि देखो बुक वैल्यू का जो रेट दिख रहा है एटी एट नब्बे रुपये पर तो बुक वैल्यू दिख रहा है, तो ये लेवल पर तो हंड्रेड परसेंट एक साल के अंदर जाने का दम रखता है। तो ये जाता भी है तो उसमें आप देख सकते हो, डबल होने पर उसको सेल भी कर सकते हो। तो सबको वीडियो कैसा लगा इसे लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा। मेरे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.